लेकिन इस वक्त न्यूज नेशन के पास CBI की अरजी की वो कॉपी है जो CBI ने सुप्रीम कोट में दी थी CBI ने अपने अरजी में कहा कि सुप्रीम कोट के आदेश के बाद CBI इस मामले में जाच कर रही है CBI को पुलिस कमिशनर राजीव कुमार के खिलाफ फुकता सबूत मिले इसलिए उन्हें समन किया गया इन समन का कोई जवाब नहीं दिया गया यहां तक कि पुलिस कमिशनर खुद सबूतों के साथ छेड़चाड में शामिल पाए गए यह वो CBI की कौपी है जो सुप्रीम कोट में अरजी के तौर पर CBI की तरफ से दी गई है और इस पत्र को सबसे पहले आप निजनेशन पर देख रहे हैं सुप्रीम कोट के आदेश के बाद किस तरीके से तस्वीर बदल रही है उसकी जलक इस अरजी में दिख रही है जो CBI की तरफ से दी गई है सुप्रीम कोट में सुप्रीम कोट के आदेश के बाद ही दरसल में जाच की जा रही है यह दलील है CBI की विपक्ष सवाल खड़ा कर रहा है कि आदेश 2014 का था तो एक्शन 2019 में क्यों दिख रहा है और इस बीच हमारे सयोगी अरविन सिंग में हमारे साथ जोड़ चुके हैं अरविन क्या कुछ मतलब इस अरजी का और इस दलील में कितना दम सर्वोच अदालत के सामने CBI ने अरजी में दाखिर की है उसमें CBI ने 2014 के सुप्रिम कोर्ट के आदेश का जिकर किया और कहा है कि सुप्रिम कोर्ट के आदेश के बाद CBI अपना दाइतों निभा रही थी राजी कुमार को कई बार पूच्टाच के लिए समन जारी किया गया और उने पूच्टाच में अस्ताहियोग नहीं दिया DGP संक्रिशी कहा थी कि DGP की तरफ से को रिस्पोंस नहीं मिला तो यह एक ऐसी सती है जो बहुत दुर्भागेपूर इस सती है और सीजे तोर पर सुप्रिम कोर्ट के आदेश पर हो रही जार्ज में अडंगा डालने की कोशिश राजी सरकार की तरफ से हो रही है तो अर्दी में मांग की गई है कि कोर्ट राजी कुमार को निर्देश दे कि वो जार्ज में सहयोग करें इसके अलावा सीबी आई इस मामले में राजी के DGP कोर्कता पुलिश कमिशनर राजी कुमार और चीफ सेकरेटर के खिलाब आउव मानना याच्छी का भी दाखिल क जिसमें CBI बताएगी किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के अर्दीश पर हो रही चार्ज में पड़ंगा डालने की कोशिश इन सब की तरफ से हुई है